दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भारतीय टीम इस बार विश्व विजेता बने तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, ICC ने ठोका राशिद खान और इरफान पठान पर जुर्माना तो भड़क उठे सऊदी अरब के सुल्तान। भारत को लेकर कहा ऐसा जिसने जीता सभी का दिल, तो वहीं पाकिस्तान को सुना दी जमकर खरी खोटी। जी हां दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने। अफगानिस्तान की जीत के बाद राशिद खान को इरफान पठान पर ICC ने जुर्माना ठोक दिया है, जिसको देखकर सऊदी अरब के सुल्तान भड़क उठे हैं और उन्होंने भारतीय टीम की तारीफ करने के साथ पाकिस्तान की बेइज्जती कर एक ऐसा बयान जारी कर दिया है जिसको सुनकर एक सौ चालीस करोड़ भारत के देशवासियों का सीना गर्व से चौड़ा हो जाएगा। तो आखिरकार ICC के द्वारा राशिद खान और इरफान पठान पर जुर्माना लगाने पर सऊदी अरब के सुल्तान ने क्या कहा, ये तो आपको बताएंगे ही, तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, राशिद खान और viratkohli में से कौन है दुनिया का सबसे महानतम खिलाड़ी? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, वनडे विश्व कप के अंदर आज अफगानिस्तान बनाम श्रीलंका का मैच खेला गया, जिसमें पुणे के मैदान पर खेले गए इस मैच में अफगानिस्तान की टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करते हुए श्रीलंका की टीम को उनचास दशमलव तीन ओवर के अंदर दो सौ इकतालीस रन पर ऑल आउट कर दिया, जहां पर फजल हक फारूकी ने सर्वाधिक चार विकेट लिए। हालांकि लक्ष्य का पीछा करने के लिए उतरी अफगानिस्तान की टीम ने लक्ष्य को पैंतालीस दशमलव दो ओवर के अंदर सात विकेट से अपने नाम किया, जहां rahmat shah के बासठ रन देखने को मिले तो वहीं अजमत उल्लाह के अठहत्तर और कप्तान शहीदी के अट्ठावन रन भी देखने को मिले। ऐसे में अफगानिस्तान की जीत के बाद हर कोई अफगानिस्तानी की तारीफ कर रहा है, जहां पर राशिद खान ने जीत के बाद एक बार फिर से मैदान पर तिरंगा फहराया तो वहीं इरफान पठान ने एक बार फिर से डांस किया। इस दौरान इरफान पठान ने स्टूडियो में हरभजन सिंह के साथ डांस किया, जिसके बाद ICC ने इरफान पठान और राशिद खान पर जुर्माना लगाया, जिसको देख सऊदी अरब के सुल्तान भड़क उठे और उन्होंने ICC को घेरे में लेते हुए बड़ा बयान जारी किया है, जिसमें सऊदी अरब के सुल्तान ने बयान देते हुए कहा है कि ICC ने जिस प्रकार से राशिद खान और इरफान पठान के ऊपर जुर्माना लगाया है वो बिल्कुल गलत है। मुझे ऐसा लगता है कि राशिद खान और इरफान पठान के तहत साजिश के कारण जुर्माना लगाया गया है, क्योंकि दोनों को अपना व्यक्तिगत अधिकार रखने का हक है। ऐसे में किसी के कह देने पर ICC को बेफजूल में अपना समय व्यर्थ नहीं करना चाहिए और दूसरे खिलाड़ियों को परेशान नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस तरीके से किसी न किसी दिन किसी न किसी खिलाड़ी को परेशान किया जाएगा। पाकिस्तान की एक बार फिर से खराब रणनीति और षड्यंत्र के तहत दो महान खिलाड़ियों को ICC ने फटकार लगा दिया, जो बिल्कुल गलत है, क्योंकि मुझे लगता है कि इस तरीके से क्रिकेट के अंदर काफी ज्यादा दुष्परिणाम देखने को मिल सकते हैं। मुझे लगता है कि राशिद खान और इरफान पठान का जुर्माना लगाना ICC को भी घेरे में ला सकता है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि ICC को राशिद खान के खिलाफ जुर्माना लगाने का कोई भी हक नहीं है, क्योंकि राशिद खान ने अपने देश को जीत दिलाने के बाद किसी और देश का झंडा फहराया है तो ये उनका व्यक्तिगत अधिकार है। ऐसे में उन्हें इस तरीके से परेशान करना बेफिजूल का मामला है। हालांकि भारत दुनिया का सबसे महान देश है और सबसे बेहतरीन क्रिकेट खेलने वाला देश है। ऐसे में भारत के यहाँ पर वर्ल्ड कप भी हो रहा है, जिस वजह से मेजबान देश का तिरंगा हर तरफ दिखाई दे रहा है। ऐसे में राशिद खान ने अगर अपने देश के बावजूद भारत का तिरंगा फहरा भी दिया तो इसमें उनका क्रिकेट बोर्ड अपने आप मामला निपटा लेगा, लेकिन इस तरीके से किसी और के कहने से किसी पर जुर्माना लगाना बेहद गलत है। पाकिस्तान को इस वर्ल्ड कप के बाद सभी टीम औकात दिखाने वाली है। ऐसे में अब जल्द से जल्द सभी टीम पाकिस्तान के खिलाफ बड़ा एक्शन लेने के लिए तैयार हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, राशिद खान और इरफान पठान के ऊपर जुर्माना लगाना चाहिए या नहीं? अपनी राय नीचे comment करके जरूर बताइए। दोस्तों, श्रीलंका के खिलाफ अफगानिस्तान की जीत के बाद अफगानिस्तान के महान गेंदबाज राशिद खान ने फहराया तिरंगा झंडा, तो एक बार फिर से भड़क उठे पाकिस्तान के दिग्गज, भारत के खिलाफ जहर उगलते हुए दे दिया खून खौला देने वाला बयान। जी हां दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने, अफगानिस्तान की टीम को श्रीलंका के खिलाफ जीत मिली है। इसके बाद राशिद खान ने मैदान पर भारत का तिरंगा फहराया, जिसको देख पाकिस्तान के दिग्गज बौखला गए और उन्होंने एक बार फिर से राशिद खान के साथ भारत की बेइज्जती करते हुए एक ऐसा जहरीला और भड़काऊ बयान जारी कर दिया जिसको सुनकर आपका भी खून खौल उठेगा। तो आखिरकार पाकिस्तान के दिग्गजों ने तिरंगा फहराने पर राशिद खान और भारत को लेकर क्या कहा यह तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, रोहित शर्मा, राशिद खान और विराट कोहली में से कौन है महान खिलाड़ी? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आज पुणे के मैदान पर श्रीलंका और अफगानिस्तान का मैच हुआ, जिसमें अफगानिस्तान की टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करते हुए श्रीलंका को उनचास दशमलव तीन ओवर में दो सौ इकतालीस रन पर ऑल आउट कर दिया। हालांकि लक्ष्य का पीछा कर अफगानिस्तान की टीम ने ठीक ठाक शुरुआत करने के बाद मैच को अपने नाम किया, जिसके बाद एक बार फिर से राशिद खान ने मैदान पर जीत हासिल कर तिरंगा झंडा फहराया और सभी को प्रभावित किया। इस दौरान एक बार फिर से पाकिस्तान के दिग्गजों ने राशिद खान के साथ भारत की बेइज्जती करते हुए भड़काऊ बयान जारी कर दिया है, जिसमें वसीम अकरम ने बयान देते हुए कहा है कि आज श्रीलंका की टीम के खिलाफ अफगानिस्तान की टीम ने बेहतर प्रदर्शन किया है। अफगानिस्तान की टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए जीत दर्ज की है, लेकिन इसके बाद जिस प्रकार से राशिद खान ने तिरंगा एक बार फिर से फहराया है उसको देख मैं काफी ज्यादा दुखी हूं। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि राशिद खान बार बार पाकिस्तान की टीम को ट्रोल करते हुए तिरंगा फहरा रहे हैं, जो बिल्कुल गलत है। मैं चाहता हूं कि इस तरीके से राशिद खान घटिया हरकत ना करें। मेरा आईसीसी से अनुरोध है कि शानदार राशिद खान के खिलाफ जल्द से जल्द एक्शन हो और उन्हें तुरंत ही वर्ल्ड कप से बाहर कर देना चाहिए। तो दोस्तों, वहीं शोएब अख्तर ने बयान देते हुए कहा है कि श्रीलंका की टीम के खिलाफ अफगानिस्तान की टीम से बेहतर प्रदर्शन करते हुए जीत दर्ज की है। अफगानिस्तान की टीम लगातार बेहतर प्रदर्शन कर रही है, जिसकी तारीफ होनी चाहिए, लेकिन राशिद खान बार बार हमारी टीम को निशाना बनाते हुए तिरंगा फहरा रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि राशिद खान को सिर्फ अपने खेल पर ध्यान देना चाहिए, दूसरे देश का मजाक उड़ाने के साथ उन्हें कुछ भी जहरीला बयान नहीं देना चाहिए। अगर ऐसा अफगानिस्तान की तरफ से राशिद खान आगे भी करते हैं तो हम आईसीसी से जल्द कार्रवाई की मांग करेंगे, अन्यथा राशिद खान जल्द से जल्द सभी से माफी मांग लें। तो वहीं शाहिद अफरीदी ने बयान देते हुए कहा है कि श्रीलंका के खिलाफ जीत के बाद अफगानिस्तान की टीम को जश्न मनाने की आजादी है, लेकिन जिस प्रकार से राशिद खान ने एक बार फिर से तिरंगा मैदान पर फहराया है उससे मैं निराश हूं। उसको सबसे पहले तो ये समझना चाहिए कि वो अपने देश अफगानिस्तान के लिए खेल रहे हैं, ना कि भारत के लिए। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि उन्हें अगर भारत से ही ज्यादा प्रेम है तो वो भारत की नागरिकता लेकर भारत की टीम की तरफ से खेले, अन्यथा इस तरीके से टीम को ट्रोल बिल्कुल भी ना करें। मैं आईसीसी से तत्काल रूप से कार्रवाई की मांग करता हूं। तो वहीं रमीज रजा ने बयान देते हुए कहा है कि श्रीलंका की टीम के खिलाफ अफगानिस्तान ने बेहतर प्रदर्शन कर जीत दर्ज की है। अफगानिस्तान की जीत के बाद उनकी तारीफ होनी चाहिए, क्योंकि इस टीम ने लगातार बेहतर प्रदर्शन करते हुए सभी को प्रभावित किया है।
लेकिन बार बार हमें तारीफ करने के बजाय आलोचना करने पर मजबूर होना पड़ रहा है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि राशिद खान बार बार घटिया हरकत करके हमारी टीम को निशाना बना रहे हैं, जिससे मैं बहुत निराश हूं। मुझे लगता है कि जल्द से जल्द आईसीसी को इस पर एक्शन लेना चाहिए, अन्यथा हम आईसीसी का भी विरोध करने वाले हैं। तो वहीं इंजमाम उल हक ने बयान देते हुए कहा है कि श्रीलंका की टीम के खिलाफ अफगानिस्तान ने बेहतर प्रदर्शन कर जीत दर्ज की है। इस मैच में अफगानिस्तान की टीम ने वास्तव में बेहतर प्रदर्शन किया, इसकी तारीफ होनी चाहिए। उन्होंने हमारे खिलाफ जिस तरीके से लक्ष्य का पीछा किया, इस तरीके से यहां पर भी लक्ष्य का पीछा किया है, लेकिन राशिद खान ने एक बार फिर से हमें तारीफ के बजाय आलोचना करने पर मजबूर किया। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि राशिद खान जिस तरीके से बार बार हमारी पाकिस्तान की टीम को निशाना बनाकर तिरंगा लहरा रहा है, मैं उसका अभी भी विरोध करूंगा। मैं चाहता हूं कि आईसीसी जल्द इस पर बड़ा सा एक्शन ले। और दोस्तों, श्रीलंका के खिलाफ अफगानिस्तान की जीत के बाद राशिद खान ने तिरंगा फहराने पर आपको क्या कहना चाहेंगे, अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर। दोस्तों, अफगानिस्तान ने जबरदस्त तरीके से पहले घातक गेंदबाजी, श्रीलंका की थोड़ी कमर तो फिर उसके तो बल्लेबाजी से इतिहास रचते हुए न केवल लंका को सेमीफाइनल से बाहर किया, बल्कि बेदर्दी से उन्हें पीट कर उन्हें बेइज्जत भी कर दिया। तो अच्छा ऐसे क्या हुआ गेंद और बल्ले के बीच उस जबरदस्त घमासान में जिसमें लंका ने अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मार ली, कैसे अफगानिस्तान ने लहराई पूरे के पूरे मैदान पर विजय पताका। इस रोमांचक मुकाबले की पूरी हाईलाइट हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि श्रीलंका और अफगानिस्तान में कौन सी टीम सेमीफाइनल में पहुंचने की बड़ी दावेदार है, नीचे comment करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, विश्व कप का तीसवां मुकाबला अफगानिस्तान और श्रीलंका के बीच Maharashtra cricket association stadium Pune के मैदान पर खेला गया। इस मुकाबले में अफगानिस्तान ने टॉस जीतकर पहले श्रीलंका को बैटिंग करने के लिए न्यौता दिया। टीम की तरफ से ओपनिंग की शुरुआत करने पाथुम निशंका के साथ करुणा रत्ने मैदान पर उतरे। इन दोनों बल्लेबाजों ने टीम को बेहतरीन शुरुआत देने की पूरी कोशिश की, लेकिन अफगानिस्तान के खतरनाक गेंदबाज फजल फारूकी ने गेंदबाजी से करुणा रत्ने को छठवें ओवर की दूसरी गेंद पर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और श्रीलंका टीम को 22 रनों के स्कोर पर पहला झटका लग गया। पारी को संभालने के लिए कप्तान और विकेटकीपर बल्लेबाज कुशल मेंडिस मैदान पर आए। उन्होंने निशंका के साथ मिलकर टीम की पारी को संभाला और स्कोर को आगे बढ़ाया। टीम को पावर प्ले के 10 ओवर में इकतालीस रन तक पहुंचा दिया, लेकिन उसके बाद टीम के लिए उन्नीसवां ओवर फेंकने आए अजमतुल्लाह ने निशंका को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और निशंका छियालीस रन बनाकर मैदान के बाहर चले गए। लंका टीम को दूसरा बड़ा झटका लग गया। वहीं कुशल मेंडिस और समर विक्रमा भी कुछ खास टीम के लिए नहीं कर पाए। मुजीब ने अपनी खतरनाक गेंदबाजी से समर विक्रमा को चलता किया, तो वहीं फजलहक फारूकी ने और असलंका को वहीं राशिद खान ने अपनी करिश्माई गेंदबाजी से धनंजय डिसिल्वा को पवेलियन का रास्ता दिखाकर श्रीलंका टीम की कमर तोड़ दी और एक सौ इक्कीस रनों पर छह विकेट गिर गए। वहीं अंत में एंजेलो मैथ्यूज और महेश तीक्षणा ने अपनी टीम की पारी को संभाला और टीम को दो सौ रनों के पार पहुंचाया। मैथ्यूज ने छब्बीस गेंद पर तेईस रन बनाए, तो वहीं महेश तीक्षणा ने उनतीस रन के लिए जोड़ा, लेकिन अफगानिस्तान की घातक गेंदबाजी के आगे पूरी टीम उनचास दशमलव तीन ओवर में दो सौ रनों पर ऑल आउट हो गई। श्रीलंका की खतरनाक गेंदबाजी के आगे अफगानिस्तान के बल्लेबाजों को यह स्कोर हासिल करना इतना आसान नहीं होने वाला था। टीम के लिए ओपनिंग की शुरुआत करने मैदान पर रहमानुल्लाह गुरबाज के साथ इब्राहिम जादरान उतरे, मगर श्रीलंका की खतरनाक गेंदबाजी के आगे गुरबाज मैदान टिक नहीं सके और पहले ही ओवर की चौथी गेंद पर बिना खाता खोले पवेलियन लौट गए और अफगानिस्तान टीम को शून्य के स्कोर पर पहला झटका लग गया। इसके बाद टीम की पूरी जिम्मेदारी इब्राहिम और मैदान पर आए rahmat shah के कंधों पर आ गई। इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर टीम की पारी को संभाला और श्रीलंका के गेंदबाजों पर टूटकर प्रहार करना शुरू किया। दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर टीम के लिए सिंगल डबल के साथ छक्के चौके भी जड़ने शुरू कर दिए। rahmat shah बेहद आक्रामक अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे, वहीं उनके साथ इब्राहिम भी भरपूर निभा रहे थे। इन दोनों बल्लेबाजों ने टीम को तेज शुरुआत दी और पावर प्ले के 10 ओवर में 50 रनों तक एक विकेट के नुकसान पर पहुंचा दिया। इतना ही नहीं, दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर अर्धशतकीय साझेदारी भी पूरी कर ली। rahmat shah का बल्ला बिल्कुल भी रुकने का नाम नहीं ले रहा था।